Good morning everyone, hi I am Nitin Singh. Well guys, इस वीडियो में मैं आपसे जो आज फर्स्ट शिफ्ट हुई है उसका एनालिसिस शेयर करूंगा। मोर इंपॉर्टेंटली ये मैंने दो तीन लोगों से कंफर्म किया है, दो तीन मेरे खुद के दोस्त हैं, एक, एक पंजाब से है, दो जयपुर से है और एक महाराष्ट्र से है। तीनों से चारों से कंफर्म किया और फिर मैंने ये वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि कुछ भी चीज़ें बताना मतलब नहीं है, जो पूछी गई है वही बताऊंगा। वीडियो शॉर्ट होगी क्योंकि मेरा भी एक बजे का पेपर है, मैं निकलने वाला हूँ अभी। थर्ड शिफ्ट का एनालिसिस मैं आपको शाम तक दे दूंगा। और एक चीज बोलनी है, वीडियो को पूरा आखिरी तक देखना और ये अगर वीडियो थोड़ी भी इंफॉर्मेटिव लगे तो जरूर लाइक करना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना और यदि टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लो क्योंकि भैया पेपर में जो मेमोरीज क्वेश्चन पूछे गए हैं वहां पे शेयर करूंगा। स्टार्ट करते हैं गाइस। सबसे पहले इंग्लिश, मैथ्स, रीजनिंग। सबसे पहले बताता हूँ रीजनिंग का सेक्शन। रीजनिंग में दोस्त ने अटेम्प्ट किए थर्टी वन क्वेश्चन। उसने बोला भाई बाईस मार्क की पजल पूछी गई है, ट्वेंटी टू मार्क्स की पजल से। बताता हूँ कैसे। देखो, एक फ्लोर बेस्ड पजल थी, पांच मार्क की थी, आठ लोग थे, सिंपल था, कुछ भी नहीं करना है। एक और था फ्लोर बेस्ड भी था मगर लीनियर अरेंजमेंट था, उसमें लाइक आठ लोग थे, आठ लोग कोई अलग अलग फ्लोर पे है बट उनको लीनियर में अरेंज करना था, तो वो थोड़ा सा हल्का सा मॉडरेट हो गया था, बाकी इजी वो भी था। पांच लोग, जैसे हम लोग देखते हैं ना, पांच मार्क की पजल ये भी थी कि मतलब आठ लोग हैं, चार मंथ दिए गए हैं, दो डेट्स है, फोर और ट्वेंटी थ्री ऐसे में थे। बोले भाई वो इजी थी, कोई हार्ड नहीं थी। एक पजल आपकी थी जो कि वेट वाली थी, वो जो नहीं कि छह लोग होते हैं कि C is heavier than only D, A is lighter than only B, फिर एक का वेट दे दिया, वैसी वाली पजल्स थी। तो वो बोले तीन मार्क का था बोले। उसके बाद एक और था, आ, जैसे कि वो नहीं होते आ, डेट दे दी होती है nineteen fifty seven, two thousand seven, two thousand four, two thousand six, वैसे में लाइक आप आठ लोग या छह लोग समथिंग थे और उसका कंपैरिजन ट्वेंटी ट्वेंटी से करना था उनको और फिर उनके हिसाब से क्वेश्चन सॉल्व करना था। तो वो क्वेश्चन चार मार्क का था। यदि मैं अभी गिनूं तो पांच पंद्रह मार्क की ये, चार मार्क उन्नीस और तीन मार्क का वो बाईस मार्क का कहीं ना कहीं आपकी पजल्स पूछी गई है। तीन मार्क का इनइक्वालिटी का क्वेश्चन थे, काफी इजी थे, बहुत इजीली बन रहे थे। उसमें ऐसा कुछ था ही नहीं कि मतलब हमें डायरेक्ट डायरेक्ट था A greater than B, B greater than C और फिर बताओ कंक्लूजन, मतलब बहुत ईजी था इन शॉर्ट। उसके बाद सिलोजिज्म था, आ, एक डायरेक्ट आया है और दो इनडायरेक्ट क्वेश्चन थे, ओनली अ फ्यू के दो क्वेश्चन थे और एक मतलब जैसे नॉर्मल इजी वाला होता है वैसे थे। सिलोजिज्म भी ओवरऑल इजी था, इतना कोई हार्ड एंड फास्ट मतलब नहीं आया था। तो तीन क्वेश्चन वो हो गए। फिर पांच मार्क की आई थी आपकी न्यूमरिक सीरीज। अब न्यूमरिक सीरीज गाइस क्या कैसी थी, जैसे कि हमें अल्फा न्यूमरिक क्या आते कि अल्फा मतलब ए बी सेवन सिक्स, फिर सिंबल भी आ गया उसके अंदर, फिर आ, फिर नंबर। तो इसमें प्योरली आपकी न्यूमरिक सीरीज थी। इसमें आपको पूछा गया कि जैसे कि मैं एक क्वेश्चन बता देता हूँ, जैसे कि how many seven are there which are immediately preceded by some even number और ऑड नंबर, इस टाइप में क्वेश्चन थे। Which is 15 left of 8 right number, मतलब 15 लेफ्ट 8 राइट, इस टाइप के क्वेश्चन आपको आए थे और बहुत इजी था वो, मेरे दोस्त बोला। 5 मार्क के वो क्वेश्चन थे और 2 मार्क के आपके एक वर्ड दिया था कैशू नट करके, बताना मुझे कि ऐसे ही वर्ड पूछा था क्या कैशू नट, उसके अंदर की जब उसको रीअरेंज करते हैं अल्फाबेटिकल ऑर्डर में तो कितने वर्ड है जो चेंज नहीं हो रहे, अनचेंज है। एक तो ऐसा वर्ड था और दूसरा एक नंबर दे दिया था उन लोगों ने और नंबर के अंदर उसने पूछा था कि how many pair are there, मतलब एक पेयर कितने बन रहे हो नंबर के अंदर, तो ऐसे मिला के 35 है। लाइक 22 मार्क की पजल, 3 मार्क की इनइक्वालिटी 25, 3 मार्क का आपका सिलोजिज्म 28, 5 मार्क की आपकी वो न्यूमरिक थी 33 और 2 मार्क के ये एक एक मार्क के, ऐसे 35 मार्क का पेपर था। अब मैं बात करूं इंग्लिश सेक्शन की, तो इंग्लिश में दोस्त ने अटेम्प्ट की है 24 क्वेश्चन। उसमें से उसने बताया कि जो क्लोज था वो था 5 मार्क के लिए आया था, म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट के वो बेस था। उसने बताया कि जो क्लोज था, क्लोज दिखने में इजी काफी था, मगर जो उसके ऑप्शंस थे वो ऑप्शंस थोड़े मतलब कहीं ना कहीं काफी क्लोज थे, वर्ड काफी इजी थे मगर ऑप्शन मार्क करने में थोड़ा सा कहीं ना कहीं सोचना पड़ता कि ये ऑप्शन है कि ये ऑप्शन है। तो वैसे में उसने 4 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए। सेंटेंस रीअरेंजमेंट और पैराजम्बल में काफी डिफरेंस होता है। इस शिफ्ट के अंदर सेंटेंस रीअरेंजमेंट पूछा है। सेंटेंस री में क्या होता है कि एक लंबा सेंटेंस देते तो उसको ब्रेक करते A B C D part में, और फिर हमको 4-5 ऑप्शन मिल जाते हैं कि C D E A B, B A C D, D A C B. तो वैसे वाले क्वेश्चन थे सेंटेंस रीअरेंजमेंट के, वो 3 क्वेश्चन आए थे। उसके बाद गाइस आपको वर्ड इंटरचेंजिंग, जैसे अपने को आईबीपीएस पीओ में आया था ना फर्स्ट शिफ्ट के अंदर कि वर्ड 3 वर्ड दे दिए उसको इंटरचेंज करना है, C B A A B C वैसा वाला था। उसके बाद एरर के 5 क्वेश्चन थे। आरसी 8 मार्क का आया था, मेरा दोस्त बोला थोड़ा सा मॉडरेट था बोले आरसी, और 3 क्वेश्चन थे अपोजिट और सिमिलर की मिला के, 2 सिमिलर वाले थे, एक अपोजिट वाला था। उसके बाद और फ्रेज रिप्लेसमेंट था, मतलब जैसे कि लुक आफ्टर लुक ओवर वैसे वाले एक सेंटेंस में कुछ पार्ट बोल्ड दे दिया फ्रेज में, नीचे में 4-5 ऑप्शन दे दिए, उसमें से कौन सा ऑप्शन सही बैठ रहा है वो आपको पिक करना है। सो गाइस ओवरऑल इंग्लिश कहीं ना कहीं इजी बताता वो ऐसा हार्ड बता नहीं आता। तो गाइस अब बात करता हूं मैं मैथ्स सेक्शन की। मैथ्स के अंदर उसने मेरे को पेपर में जैसी बताया कि बोले भाई सिंप्लीफिकेशन के 15 क्वेश्चन आए थे, मगर कुछ क्वेश्चन 2-3 क्वेश्चन थोड़े बहुत कैलकुलेटिव थे, 5 क्वेश्चन क्वाड्रेटिक के थे, सीरीज नहीं पूछा इसमें, 5 क्वेश्चन आपके डीआई के थे, उसमें डीआई का क्वेश्चन क्या था, लाइन चार्ट था, और 5 लोग थे P Q R S T, वो लोग कहीं ना कहीं अपनी फेसबुक के ऊपर पोस्ट कर रहे थे कुछ चीजें। उसमें एक क्वेश्चन से बताया था कि बोले इफ पी, पी का एक, पी की जो वैल्यू उनको पता थी, उसमें उसने रेशो दिया था कि कुछ पी के अंदर बच्चे वीडियो पोस्ट कर रहे, कुछ फोटो पोस्ट कर रहे हैं, तो how many people are there जो कि वीडियो पोस्ट कर रहे हैं, ऐसा कुछ क्वेश्चन था। मतलब 25 मार्क यदि मैं बोलूं तो काफी इजीली आप स्कोर कर सकते हो 20 मिनट के अंदर। बाकी 10 मार्क का पूरा का पूरा अरिथमेटिक का सेक्शन था। दस में से मेरे को उसने बताया, बोले भाई प्रॉफिट एंड लॉस का भी था, टाइम एंड वर्क का था, उसने सात क्वेश्चन अटेम्प्ट किए थे अरिथमेटिक सेक्शन में। और ये बंदे का आ, काफी अच्छा मतलब है, उसने भी आरबीआई असिस्टेंट मेंस भी देखे अभी आया है। सो गाइस ओवरऑल यदि मैं बोलूं तो इंग्लिश सेक्शन मेरे हिसाब से 17 से 22 गुड अटेम्प्ट, मैथ्स में यदि बोलूं 25 से लेके 27 और रीजनिंग में बोलूं यदि मैं तो 27 से लेके 29। ओवरऑल बोलूं तो कम से कम 77 प्लस आपके होने चाहिए अटेम्प्ट, एक मेरे हिसाब से मेरे को लग रहा है। बाकी मैं अपनी शिफ्ट का आपको एनालिसिस दूंगा शाम तक। बाकी यदि वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक करना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना, और कोई गलती हुई होगी तो मुझे माफ करना। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में, till then see you, Ram Ram, जय श्री राम।